ओके गाईज यह देखो हम क्या बना रहे आप देख सकते हैं यह मैंने चार पाउंड चिकन खीमा लिया मैंने बहुत अच्छे से दूया और मैंने यह चाननी में रखा था तो ब्लड हो गेरे इसका यह हो गया तेकल गया और यह मैंने इसमें अध्रक लसन हरी मिर्ची और प् कि मिक्स कर देती है इखकर तक एकला मेरा पास यह गरम मसाला थोड़ा मर्म करेंगे ठोड़ा अच्छे से क्योंकि बहुत इक हैं कॉंटेटेटी केom हम्टरेटिकमा चेंगे इसमें एक चम्मच हल्दी लिया दरिया जीरा पाउडर थोड़ा लेती है और आपके पंटेटी की हिसाब से आपको लेना है नमक तो यहाइनग और यह कॉब हमें और यह सकता हुआ है तो यह थोड़ा सा इसमें अड़ करते हुआ है यह सब्ब्सक और व्नित क्योंकि शिए थोड़ा निकरने का क्योंकि यह सब्धाइब uniform अब यह दनिया है बस यह हो गया अब इसमें तेल अगे रहा कुछ में जाता है जो जो मैंने एड करना था मैंने सब दिखा दिया दिख रहा है क्या आपको देखो मैंने यह सारा मिक्स किया है और इसमें तेल लगाया है तेल यह सब मिक्स करके इसको गोल गोल भी बना सकते हैं और में तो उसमें आउन में करने वाली ना भी फ्राय ने करूंगी फ्राय में बहुत तेल जाता है और ऐसे करोगे ना आउन में रोकोगे तो अच्छा भी होता है और ऑईल भी कम जाता है फिर इसमें तो ऑईल नहीं जाता ज्यादा और तो दिखा दोंगे अगर मैंने करना है तो क्योंकि ऐसी टेस्ट बहुत अच्छी आती है तो ऐसे लंबे-लंबे करके देखो मैंने वैसे बनाया मैं फिर अपके पास आती हूं सुरी मेरा हाथ भी बहुत खरा वह देखो गाइस मैंने कबाब बना दिया है और उदर जो रेट बहुत अब दिक रहा है न वो मतन है मेरे बेटे के लिए वह भी बना के दूंगे देखो मा तो माई होती हाँ आप समस्तिया इधर आवन मैंने गरम करने के लिए रखा है और अब प्री चल रहा है और मैं आवन में रख दूंगे फिर दिखाती हूं आपको आती हूं के बा है कि कबाब बहुत अच्छे से हो गया वो तेल डाला था ना उसका पानी अल्लग हो गया देखो अब यह मैं बाहर निकाल से काथ क्वाइब हलो गाइज देखो मैंने कबाब बनाया और यह बहुत अच्छा टेस्टी बना है यह मेरे दुबई के बांजी ने बोला मौशी आप वीडियो करना तो मैंने वीडियो किया तो मेरा कबाब कैसा बना यह चिकन का कबाब है मुझे लाइक सब्सक्राइब और मुझे कमेंड में बताना मेरा कबाब कैसा है और यह मेरा मटन भी बन गया यह तो भारगाउं जाएगा कबाब इसलिए बनाया है ओके गाईज बाई